सुप्रभात बच्चों, कक्षा पांचवी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ चार, संज्ञा, पाठ छः, वचन। पुस्तक का नाम अनुपम हिंदी व्याकरण, व्याख्यान एक, दोहराई। बच्चों, आज हम संज्ञा और वचन पाठ की दोहराई करेंगे। संज्ञा जिस शब्द से किसी व्यक्ति, प्राणी, स्थान, वस्तु या मन के भाव का बोध होता है, उसे संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। नंबर एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। नंबर दो, जातिवाचक संज्ञा। नंबर तीन, भाववाचक संज्ञा। बच्चों, सबसे पहले व्यक्तिवाचक संज्ञा को जानेंगे। नंबर एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध हो, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा के अन्य उदाहरण जैसे लाल किला, श्री राम, जवाहरलाल नेहरू, महाभारत, रामायण, हवा महल, गोदान, अमिताभ बच्चन, महेंद्र सिंह धोनी आदि। नंबर दो, जातिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से एक ही जाति की सभी वस्तुओं, व्यक्तियों तथा स्थानों का बोध हो, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जातिवाचक संज्ञा के अन्य उदाहरण जैसे नदी, मनुष्य, पर्वत, नारी, बकरी, घोड़ा, लड़का, पशु, पुस्तक, सेब आदि।
संज्ञा के दो अन्य भेद। नंबर क, समुदायवाचक संज्ञा। नंबर ख, द्रव्यवाचक संज्ञा। समुदायवाचक को समूहवाचक भी कहते हैं। नंबर क, समुदायवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से व्यक्तियों, वस्तुओं आदि के समूह का बोध हो, उसे समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सभा, भीड़, कमेटी, परिवार, दल आदि। नंबर ख, द्रव्यवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी धातु या द्रव्य आदि पदार्थों का बोध हो, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे तेल, चांदी, पीतल, चावल, गेहूँ, कोयला आदि। नंबर तीन, भाववाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से पदार्थों के गुण, दोष, धर्म आदि का बोध हो, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सुंदरता, कोमलता, थकावट, बचपन, ममता, सजावट आदि। एक बार पुनः दोहराते हैं। संज्ञा जिस शब्द से किसी व्यक्ति, प्राणी, स्थान, वस्तु या मन के भाव का बोध होता है, उसे संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। नंबर एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। नंबर दो, जातिवाचक संज्ञा। नंबर तीन, भाववाचक संज्ञा। अब इनके बारे में जानेंगे। नंबर एक, व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध हो, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा के अन्य उदाहरण।
जैसे लाल किला, श्री राम, जवाहरलाल नेहरू, महाभारत, रामायण, हवा महल, गोदान, अमिताभ बच्चन, महेंद्र सिंह धोनी आदि। नंबर दो, जातिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से एक ही जाति की सभी वस्तुओं, व्यक्तियों तथा स्थानों का बोध हो, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जातिवाचक संज्ञा के अन्य उदाहरण जैसे नदी, मनुष्य, पर्वत, नारी, बकरी, घोड़ा, लड़का, पशु, पुस्तक, सेब आदि। संज्ञा के दो अन्य भेद। नंबर क समुदायवाचक संज्ञा। नंबर ख द्रव्यवाचक संज्ञा। नंबर क समुदायवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से व्यक्तियों, वस्तुओं आदि के समूह का बोध हो, उसे समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सभा, भीड़, कमेटी, परिवार, दल आदि। नंबर ख द्रव्यवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी धातु या द्रव्य आदि पदार्थों का बोध हो, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे तेल, चांदी, पीतल, चावल, गेहूँ, कोयला आदि। नंबर तीन, भाववाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से पदार्थों के गुण, दोष, धर्म आदि का बोध हो, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सुंदरता, कोमलता, थकावट, बचपन, ममता, सजावट आदि।
पाठ छः, वचन। शब्द के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि वह एक के लिए प्रयुक्त हुआ है या एक से अधिक के लिए, उसे वचन कहते हैं। हिंदी में वचन के निम्नलिखित दो भेद होते हैं। बच्चों, वचन के दो भेद होते हैं। नंबर एक एक वचन, नंबर दो बहुवचन। नंबर एक एक वचन। शब्द के जिस रूप से किसी प्राणी या वस्तु के एक होने का बोध हो, उसे एक वचन कहते हैं। जैसे पुस्तक, पेंसिल, घोड़ा आदि। नंबर दो, बहुवचन। शब्द के जिस रूप से एक से अधिक वस्तुओं या प्राणियों का बोध हो, उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे पुस्तकें, पेंसिलें, घोड़े आदि। वचन की पहचान। वचन की कैसे पहचान करेंगे वो अब हम जानेंगे। वचन की पहचान संज्ञा या सर्वनाम शब्द से ही हो जाती है। जैसे नंबर क, लड़का हंस रहा है, लड़के हंस रहे हैं। यहाँ पर लड़का, लड़के संज्ञा है। नंबर ख, वह कहाँ जा रहा है, वे कहाँ जा रहे हैं। यहाँ वह और वे सर्वनाम है। यदि वचन की पहचान संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्द से न हो तो क्रिया से हो जाती है। जैसे मोर नाच रहा है, ख मोर नाच रहे हैं। तो यहाँ पर रहा है, रहे हैं, क्रिया है, इससे हमें पहचान होती है एक वचन बहुवचन की। कुछ शब्दों का प्रयोग सदा एक वचन में किया जाता है, जैसे मिट्टी, तेल, पानी, वर्षा, सोना, क्षमा आदि। नंबर क, रेगिस्तान की मिट्टी रेतीली होती है। नंबर ख, वर्षा हो रही है। आदर के लिए, सम्मान देने के लिए भी बहुवचन का प्रयोग होता है। जैसे अध्यापक जी पढ़ा रहे हैं। नंबर ख, अब आप कब आएँगे? नित्य बहुवचन में प्रयोग होने वाले शब्द। कुछ ऐसे शब्द भी हैं जिनका प्रयोग सदा बहुवचन में ही होता है, जैसे लोग, दर्शन, प्राण, आँसू, बाल आदि। कई बार अपना बड़प्पन दिखाने के लिए भी बहुवचन का प्रयोग किया जाता है, जैसे बेटा हम बाहर जा रहे हैं, काम जल्दी निपटा लेना। बहुवचन के स्थान पर एकवचन का प्रयोग। जातिवाचक शब्दों का बहुवचन के स्थान पर एक वचन में प्रयोग होता है, जैसे क नागपुर का संतरा बहुत प्रसिद्ध है। कक्षा पांचवी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ चार, संज्ञा पाठ छः, वचन। प्रदत्त कार्य। प्रश्न एक, निम्नलिखित वाक्यों में संज्ञा शब्द छांटकर लिखिए। आपको संज्ञा शब्द छांटकर लिखना है। क, मोहन सो रहा है। ख, विद्यार्थियों ने गाना गाया। ग, उसे ऊंचाई से डर लगता है। प्रश्न दो, दिए गए शब्दों को पढ़िए तथा उन्हें सही शीर्षक के नीचे लिखिए। राकेश, ईमानदारी, कानपुर, पशु, सुंदरता, लड़का। ये शब्द हैं और हमें बताना है कि कौन सा संज्ञा का किस भेद के अंतर्गत आता है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक या भाववाचक। ये आपको लिखना है।
प्रश्न तीन, बहुवचन रूप लिखिए। बच्चों, आपको एक वचन से बहुवचन बनाना है। चिड़िया, नंबर ख नदी, नंबर ग ऋतु, नंबर घ आंख। प्रश्न चार, कोष्ठक में दिए शब्दों के वचन बदलकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर क, रिक्त स्थान दौड़ रहे हैं, कोष्ठक में शब्द है घोड़ा। ख, अपनी अपनी रिक्त स्थान निकालो, कोष्ठक में शब्द है पुस्तक। ग, रिक्त स्थान नाच रहे हैं, कोष्ठक में शब्द है लड़का। घ, आप कितनी रिक्त स्थान है, कोष्ठक में शब्द है बहन। पाठ छः वचन गृह कार्य का हल है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न क्या है, वचन से क्या पता चलता है? उत्तर है, वचन से हमें किसी प्राणी या वस्तु के एक या अनेक होने का पता चलता है। प्रश्न ख, हमेशा एक वचन में प्रयोग किए जाने वाले कोई तीन संज्ञा शब्द बताइए। उत्तर है पानी, मिट्टी, वर्षा। नंबर ग, वचन के कितने भेद हैं, नाम लिखिए। उत्तर है वचन के दो भेद हैं, दो भेद होते हैं। नंबर एक एक वचन, नंबर दो बहुवचन। प्रश्न घ, बहुवचन में हमेशा प्रयोग होने वाले कोई दो शब्द वाक्य के रूप में प्रयोग कीजिए। वाक्य के रूप में प्रयोग करना है। उत्तर नंबर एक प्राण, उसके प्राण निकल गए। नंबर दो आंसू, खुशी के कारण हमारे आंसू निकल आए। धन्यवाद।